एलो गाइज, तो आज के एस वीडियो में जानने वाला है सेचन की खेती के से की जाती है? सेचन के क्या-क्या ओस्दे गुण है? और सेचन की फसल की कटाई कप करें? तो इन सारे जानकारें introductions से भरा यह वीडियो है. आपके लिए काफी खास होने वाला है. तो वीडियो में सकते हैं तो मैं उसदी इसके गुल्डी는 आपको क्या से त्यार करें पोड़ा का इसे वीडियों में तो देखते हैं आगे बढ़ते हैं तो इसकी यह फसल भींजर मूमी पर भी अच्छा अत्वादन देदेति थे सहजन की तो इसके फूल फलियां बीच छाल जड़ेंवे पत्तियां सब उप्योगी है और इसके ओस दिये गुणों से भरपूर सहजन की मांग साल भर रहती है इसके ड्रोमस्ट्रिक के साथ ही मोरिंगा सूजना सहजन आधी नामों से भी जाना जाता है इसकी पत्तियों के साथ ही फूल फल फलियां टहनियां चाल जड़ आधी सभी काम में लिए जाते हैं इसमें 6 महिने में फलियां लगनी सुरू हो जाती है इसे वर्स भर में परती हेक्टेर में 3-5 लाग रुपे कम मुनाफ़ा होता है जो परती हेक्टेर में 3-5 लाग रुपे का मुनाफ़ा होता है किसी अन्य फसल के साथ भी इसकी खेती की जासे है बूंद-बूं से चाय पद्दिती का उप्योग करें के जा सकता है इसके लिए बालूई 2-5 मिट्टी उप्योग था है जो सेजन की खेती है इसके लिए बालोई दोबन मिट्टी उप्यूक्द है भूंद भूंद सिचाय पद्दिती अपना सकते हैं वैसे पानी की अधिक जरूरत नहीं रहती है इसकी खेती बंज़ जिमीन पर भी की जाता है पोदे लगाने से पहले गड़ों में गोबर की खाद या कमपोश्ट जरूर डालें पसल को किटों रोगों से बचाने के लिए डाइकलोरोवास 0.5 मिली लेटर पानी में गोल कर चिड़काव करना चाहिए और ऐसे तयारी करें पोदों की परति हेक्टियर 500-700 गराम बीज की मातरा प्रयापत होती है बीज को सीधे तयार गड़ों में या फिर पोलोथीन बैग में तयार गड़ों में लगा जा सकता है एक महिने में पोदे तयार हो जाती है इससे रोपन की तीन महीने बाद 100 ग्राम यूरिया, 100 ग्राम सुपर फस्पेट एवं 50 ग्राम पोटेशम परती की ग्राम की दर से डाले और इसकी फसल की कटाई भी बता देते हैं परतेक पोधे से लगबग 40-50 किलो उत्वादन साल बर में प्राप्त हो जाता है फल में रेशा आने से पहले ही तुड़ाय कर लेनी चाहिए जो फल में रेशा आने से पहले इसकी तुड़ाय कर लें इससे अच्छी बिकरी होती है मतला भी जो इसकी अच्छी बिकरी होती है आम तोर पर एक पेड़ से 10 साल तक अच्छा उत्पदन किया जाता है हर साल फसल लेने के बाद पोदे को जमीन से एक मिटर छोड़कर काड़ देना चाहिए तो इसके ओसदी गुण भी बता देता हूँ मैं इसमें क्या क्या पाया जाता है सेजन में कार्बोहेटरेट वसा प्रोटीन केलेशियम आयरन मेगनेशियम मेगनीज फासपोलस पोटेशियम सोडियम साथ ही मल्टी विटामिन्स एमम एमीनो एसिड भी पाय जाते हैं इसके चलते इसमें आक्सिडेंट और दर्द निवरक गुण होते हैं इसका उपयोग सब्जी आचार बनाने के साथ ही बहुत सी आयरुवेदिक ओस्दियों में भी किये जाता है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे यूटूब चैनल एंजोई स्टेडी लाइफ यूटूब चैनल को लाइक सेर सस्काइब जरू करें ऐसी ही जानकारी भरी वीडियो हम लेकर आते रहते हैं आपके लिए तो आज हमने बताया है सेजन की खेती कर कमया जा स सक्टा है मोटा मुनाफा तो आप अपने घर पर जय हो जो मैंने आपको बताया है तो आप अपने घर पर ए सेजन की खेती कर सकते और काफी मोठा मुनापा पा सकते हैं फसल की कटाई की भी मैंने आपको वीजी बता है कैसे फसल की कटाई करें तो मैंने आपको जो सहजन की खेती के बारे में आज बताया है आपके लिए काफी खास है और अपने जो सहजन की खेती करते हैं इसे काफी मोठा मुनापा हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही लाबकारी है और इसे अपन घर पर भी उसा उगा सकते हैं और इसमें 6 मैने के अंदर फल, फूल, फलिया आना परारम हो जाती है तो इसकी सबजी भी बहुत टेस्ट फूल होती है इसका अचार भी बनता है अचार भी बना सकते हैं और इसम मैंने आपको बता है सेजन में कायबो हार्टेड वसा प्रोटीन केलिसियम आयरन मैंगनेज फासफेट पोटेसियम सोडियम यह कही परकार के इसमें विटामिन्स पाय जाते हैं जो हमारे सरीर के लिए बहुत ही लाबदायक है और इसकी सबजी भी बहुत ही लाबदायक है तो गाइज आज का वीडियो कैसा लगा हमारे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताए हमें और ऐसी ही हम नए नए जानकरिया आपके लिए लेकर आते रहते हैं हमारे यूटूब चैनल के माद्यम से तो गाइज बताईएगा कैसा वीडियो लगा मैंने आपको सहिजन की खेती से वाली फसले जिसमें ज़्यदा पानी के आउशकतर नहीं होती है तो मैं एक बार और आपको लिए रिवाइज कर देता हूं आपको अच्छे समझ मा जाएगा आपन हैं जो सहिजन की खेती से काफी मोटा मुनापा पा सकते हैं और इसकी फूल फल बीच छाल जड़े वह पत्तियों का भी बहुत उप्योग है सभी उप्योग है मतलब पूरा व्रक्स है इसका जो बहुत ही उप्योग होता है इसकी फूलों के सब्जी बनती है तो मैंने आपको सहिजन के ओस देग भी बताए